हमारे रहते आप बेरोजगार क्यों हैं?
सरकारी नौकरी की सबसे अच्छी तैयारी, सबसे अच्छे अध्यापक, सबसे कम फीस।
हरियाणा का number one coaching centre ICS.
ICS.
नमस्कार, मैं हूं प्रमोद और आप देखना शुरू कर चुके हैं दी Sadaknama डॉट कॉम। इस वक्त मैं मौजूद हूं सिरसा में और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि ऐलनाबाद में उपचुनाव है, उसको प्रचार है वो बंद हो गया है और 30 अक्टूबर को वोट डाले जाएंगे। इस बार एक दिन पहले है वो प्रचार है वो बंद कर दिया गया है। मेरे साथ इस वक्त इंडियन नेशनल लोकदल के युवा नेता हैं कुनाल कर्ण सिंह और यहाँ गांव-गांव में जा कर के पिछले चार पाँच दिन से गांव-गांव जा रहे हैं और इस चुनाव को लेकर के इंडियन नेशनल लोकदल के पक्ष में वोट की भी अपील कर रहे हैं। कर्ण जी, आप चुनाव को लेकर के लगातार जा रहे हैं गांव में, क्या लग रहा है? प्रचार भी बंद हो चुका है, चुनाव को लेकर के क्या परिस्थितियां हैं?
देखिए, जहाँ तक चुनाव की बात है, आज इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी के जो नुमाइंदे हैं अभय सिंह चौटाला जी, उन्होंने आज से आठ महीने पहले किसानों की जो लड़ाई देश में मौजूदा सरकार देश की और प्रदेश की उसके खिलाफ जो लड़ाई चल रही है उसमें अपना सहयोग किसानों के साथ देते हुए अपने पद से इस्तीफ़ा दिया था।
जी। जी।
और पिछले दिनों चौटाला साहब ने जब दोबारा से चुनाव डिक्लेयर हुए, अपने हलके के ऐलनाबाद के सभी लोगों को बुला करके पूछा और सबका मत यही रहा कि हम दोबारा से अभय सिंह चौटाला जी को एक अपने उम्मीदवार के तौर पे ऐलनाबाद हलके की जिस प्रकार से पहले उन्होंने सेवा करी, आगे भी उनको सेवा करने का मौका देना चाहते हैं।
जी।
तो मैं तो ये मानता हूँ कि चुनाव केवल मात्र एक चुनाव हो रहा है, पर अभय सिंह चौटाला जी की जीत जो है वो निश्चित है।
आ, बाकी क्या लग रहा है इस चुनाव को लेकर के, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी और जननायक जनता पार्टी है वो आ, उनके उम्मीदवार भी चुनाव मैदान में है गोविंद कांडा, और प्रचार को लेकर के जहां कई सोशल मीडिया पे कई फ़ोटो और कई वीडियो भी खूब वायरल हो रहे हैं। एक चुनावी प्रचार में गोपाल कांडा बैठे हैं, उनके साथ अजय सिंह चौटाला बैठे हैं, लिख रहे हैं कि एक अपने भाई को चुनाव जिताने के लिए प्रचार कर रहे हैं, दूसरे अपने भाई को हराने के लिए प्रचार कर रहे हैं। वहीं परिवार को लेकर के कुछ और भी जो है चर्चाएं चल रही हैं। अजय सिंह चौटाला गांव-गांव में कहते हैं कि आज जो ये कहते थे कि वोट मांगने के लिए गांव में नहीं जाएंगे, आज तीन-तीन पीढ़ियां हैं वो नाक रगड़ रही है। परिवार को लेकर के भी कहीं ना कहीं टारगेट किया जा रहा है इसमें।
देखिए, पहले तो जहाँ तक आपने पार्टियों के नुमाइंदों की बात करी तो कांग्रेस के पास कोई नुमाइंदा नहीं था, वो बीजेपी का पुराना नुमाइंदा लेकर के आई।
जी। जी।
जजपा और भाजपा जो पार्टी है उनको कोई नुमाइंदा नहीं मिला, तो वो एक तीसरे दल का नुमाइंदा से हाथ पैर जोड़ के रिक्वेस्ट करके उसको अपना नुमाइंदा बनाने का काम किया।
जी। जी।
दूसरी बात आपने कही कि एक ही मंच साझा करते हैं, पता नहीं वो किसके लिए वोट मांग रहे हैं, किसके लिए मंच साझा कर रहे हैं और किन कारणों से मंच साझा कर रहे हैं।
जी।
हम तो अपने मामा अभय सिंह चौटाला जी के लिए वोट मांगने का काम कर रहे हैं।
जी।
तीसरी बात आपने कही नाक रगड़ने की।
जी।
मैं जो भी कोई ऐसी बात करता है, मैं उनकी बातों को बिल्कुल भी तवज्जो नहीं देता और यही कहना चाहता हूँ कि चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी, अभय सिंह चौटाला जी और चौटाला परिवार और पार्टी के जितने भी सदस्य हैं, वो आज देश में किसानों की जो लड़ाई है उसके लिए अपने लोगों के बीच में जा रहे हैं और उनसे कह रहे हैं कि आने वाले समय के अंदर और मजबूती किसान एकता को मिले, इसके लिए आप लोगों के बीच में आए हैं और ज़्यादा से ज़्यादा मतों से अपील करने का अधिकार चुनाव के अंदर हर पार्टी का होता है, तो वो अपनी अपील रख रहे हैं लोगों के बीच में और उसका नतीजा आप दो नवंबर को देखेंगे।
कुणाल जी, हालाँकि ये भी पारिवारिक सवाल है, लेकिन क्योंकि लोग जानना चाहते हैं दिग्विजय चौटाला का एक जो है वीडियो, हालाँकि उन्होंने उस पर जवाब भी दिया है कि पहले गोपाल कांडा के खिलाफ जो प्रदर्शन करते थे, नारेबाजी करते थे, आज उनके साथ जो है प्रचार करने के लिए भी जा रहे हैं। चुनाव में भी ऐसा हुआ, वो गए प्रचार करने के लिए। उन्होंने कहा कि आ, हम गठबंधन धर्म निभा रहे हैं। इसको लेकर के आपको क्या लगता है, जहां पहले प्रचार कर उनके खिलाफ नारे लगाते थे, दिल्ली में प्रोटेस्ट किया और आज जो है उनके समर्थन में वोट मांग रहे हैं?
देखिए, पता नहीं कौन सा धर्म वो निभा रहे हैं और किस धर्म में ये लिखा है कि अपने बड़ों की इज्जत ना करें। कभी अपना दादा बदल लें, कभी अपना चाचा बदल लें। आज आप देख रहे हैं चाचा बदला हुआ है, जिसको कल तक गालियां दिया करते थे, जिसके खिलाफ कल तक बड़े बड़े बैनर पोस्टर उठा के अपने साथ स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन को साथ लेकर के चला करते थे, जिनकी खिलाफत किया करते थे, आज उनको अपना चाचा अंकल बताने का काम कर रहे हैं। मैं तो यही कहना चाहूँगा कि इस विचारधारा से हम लोग बहुत दूर हैं। हमारे परिवार के बड़ों ने हमें कभी ऐसा नहीं सिखाया। हम अपने बड़ों की इज्जत करना जानते हैं, अपने बड़ों के साथ चल के उनको आगे उनका उनको उस इस उम्र के पड़ाव में उनका हाथ पकड़ने का काम करते हैं, ना कि उनके लिए कोई गलत बात करने का काम करते हैं। इन लोगों पे मैं कोई टिप्पणी देना ही नहीं चाहता। शायद ये मेरे परिवार के हमारे असूलों के खिलाफ है।
आप जवाब ही दे रहे हैं। एक सवाल और इसी से जुड़ा हुआ, जिसमें जो वीडियो है उसमें ठहाके लगा रहे हैं अजय सिंह चौटाला और कह रहे हैं कि पिछली बार आपके पास चुनाव प्रचार करने के लिए ओम प्रकाश चौटाला आए और वो उन्होंने ये कहा कि वो अंतिम बार वोट मांगने आए और उन्होंने ये कहा कि मेरी आएगी के रखो आके थे और उसके बाद जो है अब फिर वोट मांगने के लिए आ गए। कहीं ना कहीं पिता और पुत्र यानी पार्टी से हटकर के बात करें, इसको भी लोग है वो कई नज़र से देख रहे हैं। कुछ लोग जो है इसको ये कह रहे हैं कि पार्टी अलग अलग है, कुछ लोग इसको राजनीतिक तौर पे भी जो है तंज कस रहे हैं। आपका क्या मानना है ये?
देखिए, इस परिवार के चौधरी देवीलाल जी के इस पौधा रूपी परिवार के बहुत सारे सदस्य अलग अलग पार्टियों में हैं, पर जिस प्रकार की टिप्पणी जो आप बता रहे हो, हमने भी मीडिया के, सोशल मीडिया के माध्यम से वो टिप्पणी सुनी, जिसका
देखी होगी आपने कहा था अभी बस बस में गांव-गांव जा रहे हैं, बस में चढ़ा दिया, ऐसा कुछ।
देखिए, पता नहीं ये ऐसे संस्कार कहाँ से आए। हम तो परमपिता परमात्मा से हाथ जोड़ करके विनती करते हैं कि चौधरी ओमप्रकाश चौटाला जी को आने वाले समय के अंदर भगवान और लंबी आयु दे और हरियाणा प्रदेश में उनकी सरकार बने अगले तीन साल बाद जब आम चुनाव हरियाणा प्रदेश में होंगे, और चौटाला साहब के नेतृत्व की सरकार हम हरियाणा प्रदेश में चलाएं, उनके आशीर्वाद की सरकार हरियाणा प्रदेश में चलाएं और एक हरित प्रदेश का निर्माण हो दोबारा से। चौधरी देवीलाल जी का सच्चा सपना तभी पूरा होगा। आज बड़ी शर्म आती है जब बीजेपी के बैनर पे चौधरी देवीलाल जी की तस्वीर नजर आती है। मुझे और किसी की तस्वीर पे शर्म नहीं है, उनकी तस्वीर देख के मुझे बड़ी शर्म आती है, क्योंकि चौधरी देवीलाल जी उस बैनर पे एक दूसरी तरफ लगने वाली तस्वीर नहीं है। उनकी अपनी पार्टी, अपनी पार्टी का निर्माण इंडियन नेशनल लोकदल, पुराने लोकदल ही उस चीज़ को कभी पसंद नहीं करते। और आने वाले समय में आप देखोगे कि दोबारा से वही हरी पगड़ी, वही हरा झंडा और डंडा जो आज लोग दावा करते हैं कि हमें दे करके चले गए थे, वो दोबारा से आपको घर घर की छत पे हरियाणा प्रदेश को हरित प्रदेश बनते हुए उस हरे झंडे के साथ आपको नजर आएगा।
लेकिन दावा तो ये किया जा रहा है कि 20 विधायक दिए, हमने पार्टी दी, पार्टी का फंड दिया, लेकिन आज क्या है, 1.8% वोटे वोट है, वो भी ऐलनाबाद का। लेकिन आ, कह रहे हैं कि घमंड में चूर होकर के जो है पार्टी जो है उसको बर्बाद कर दिया, निकाल दिया। कल भी दुष्यंत चौटाला ने पौड़का गांव में उनकी जनसभा थी, वहाँ पे उन्होंने सार्वजनिक तौर पे ये कहा कि परिवार के सारे लोगों को निकाल दिया, मुझे, दुष्यंत-दिग्गविजय को, डॉक्टर अजय सिंह चौटाला को, तमाम उन्होंने कई नाम लिए। इसको लेकर के क्या मानते हैं आप?
बीस विधायक दिए, झंडा और डंडा दिया, पार्टी फंड दिया, बहुत सारी चीज़ें हमें भी चुनाव के माध्यम से पता लग रही हैं।
पार्टी फंड दिया, जी।
मैं तो ये कहना चाहूँगा कि प्रजातंत्र में पाँच साल के लिए सरकार बनती है, वो बीस विधायक हम बीस साल लेकर के चल सकते हैं क्या? पर उनको एक जवाब जरूर देना चाहूँगा कि आने वाले विधानसभा चुनाव जब हरियाणा प्रदेश में होंगे तो वो बीस विधायक नहीं, जो सन सतासी में हुआ था वो काम होने जाएगा और हरियाणा प्रदेश के अंदर दोबारा से हमारी सरकार बनेगी। उसके बाद ना तो हमारे पास कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो हमें डंडा और झंडा दे करके जाएगा, ना ऐसा व्यक्ति होगा जो हमारे सर, हमारी सरकार के, हमारे विधायकों के दावे करेगा कि मैं दे करके गया। फिर तो हमारे होंगे ना।
तो मैं तो आपके चैनल के माध्यम से जो भी कोई इस प्रकार की बात करता है उनसे निम्रता से यही कहूँगा कि अपने संस्कारों को याद करें और अपने संस्कारों को सोच करके देख करके चौधरी देवीलाल जी को और चौटाला साहब जो आपसे उम्र में बहुत बड़े हैं, आपके पिता हैं, शायद आप लोग इस बात को भूल गए होंगे, वो आज भी आपके पिता हैं। हम तो यही कहना चाहते
कुणाल जी, ये जो कि चुनाव रहा इसमें कहीं ना कहीं जननायक चौधरी देवीलाल जो परिवार है उसकी जो है पूरी पृष्ठभूमि इस चुनाव में देखी गई और कल जो है मुख्यमंत्री की जनसभा में सांसद सुनीता दुग्गल और सीएम ने भी कुछ कहा कि देवीलाल परिवार का जो पचहत्तर परसेंट हिस्सा है वो बीजेपी में है, यानी कि चौधरी रंजीत सिंह का उन्होंने नाम लिया, अजय सिंह चौटाला का नाम लिया, दुष्यंत-दिग्गविजय और आदित्य चौटाला का भी नाम लिया और ये कहा कि 25 परसेंट जो हिस्सा है वो एक साइड है और उसका कोई फायदा नहीं है या प्रभावी नहीं है।
हैं। चौधरी देवीलाल जी का परिवार ना तो कभी पिचहत्तर परसेंट में बढ़ सकता ना पच्चीस परसेंट में बढ़ सकता।
जी
चौधरी देवीलाल जी का परिवार हरियाणा प्रदेश की जनता है, वो कोई बंटवारा नहीं हो सकता उस परिवार का।
जी जी
आज जो लोग ये बात कहते हैं कि पिचहत्तर परसेंट इस तरफ है और पच्चीस परसेंट उस तरफ है, तो चौधरी देवीलाल जी का नाम तो बहुत लोग आज हरियाणा प्रदेश में इस्तेमाल कर रहे हैं, मगर उनका अगर कोई असली वारिस है तो वो चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी हैं।
जी जी
और चौटाला साहब हमेशा ये बात कहते हैं कि मेरी अगर इस प्रदेश में चौधरी देवीलाल जी की विचारधारा कहीं मुझे नज़र आती है तो वो इस प्रदेश की जनता में आती है। तो जनता जो उनका परिवार है उसका कैसे बंटवारा हो सकता है? ये तो बड़ी छोटी सोच है मुख्यमंत्री जी की, जिन्होंने आज राजनीतिक रोटियां सेकनी है, अपने चुनाव को किस तरीके से बढ़ावा देने का काम करना है ऐलनाबाद में, इसलिए वो इस प्रकार की बातें कर रहे हैं।
इस चुनाव में जो है काफ़ी विरोध हो रहा है, किसान भी लगातार जो है धरना प्रदर्शन, कल आज सीएम का भी विरोध हुआ, कल डिप्टी सीएम का भी विरोध हुआ, सरकार के मंत्रियों को गांव में नहीं जाने दे रहे हैं। दस से बारह ऐसे गांव हैं जहां पे ऐसे पोस्टर लगा दिए गए हैं। आज भी थोड़ी देर पहले जो है खबर व्हाट्सएप पे वायरल हो रही थी कि निशान सिंह है उनको मैनाखेड़ा गांव में भगाया गया। ये जो प्रोटेस्ट हो रहा है, इस बीच चुनाव भी है, भारतीय जनता पार्टी और जो है जननायक जनता पार्टी के लोग कहते हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ इनेलो के लोग हैं जो हमारा विरोध कर रहे हैं, आम किसान है वो खेतों में काम कर रहा है।
जब हम गांव में जाते हैं और हमारे कार्यक्रम होते हैं पार्टी के, तो वहाँ जनसभाएं भरी हुई होती हैं। आप भी प्रमोद जी गांव-गांव जा रहे हैं, आप देख रहे हैं किस प्रकार कहीं विरोध नाम की इतनी सी चीज़ नहीं, लोग फूल मालाओं से चौधरी अभय सिंह चौटाला जी का स्वागत कर रहे हैं, बड़े बुजुर्ग उनको आशीर्वाद दे रहे हैं। पर आप बता रहे हैं खुद कि किस प्रकार से बीजेपी, जेजेपी और अन्य लोगों का एक आपने हमारे टोहाना हल्के के व्यक्ति का भी नाम लिया, उसको तो हमने हल्के से बहुत पहले से निकाल दिया, आज वहाँ से निकल गया तो यहाँ भी मार ही खाएगा और क्या होगा।
जी। जी।
तो इन लोगों का तो अंत यही होना है। अभी तो एक बाई इलेक्शन है, आने वाले समय में आप देखेंगे कि जब हरियाणा के अंदर तीन साल बाद चुनाव होगा, तीन साल तो ये और धक्का मार करके इस सरकार को चला लेंगे, लेकिन जब चुनाव होगा तो इनके साथ क्या दुर्गति इन लोगों की होने जाएगी वो आप उसी समय देखेंगे।
जी। तो भविष्य की राजनीति में आपका क्या प्लान है चुनाव को लेकर चर्चा की?
हमारी पार्टी ने इस बार ऐलनाबाद उपचुनाव के अंदर भी सारे हलके को बुला करके उनकी राय ली कि किसको चुनाव लड़वाना है।
जी।
मेरी जहाँ तक राजनीति की बात है, हर जगह पार्टी का यही एक तरीका है।
जी।
चौटाला साहब जो पार्टी के मुखिया हैं वो बुलाते हैं सारे अपने हलके को, अपने लोगों को, उनसे पूछते हैं, जिसको उनको उचित लगेगा उसको पार्टी नुमाइंदा बना करके अपने अपने हलकों से भेजेगी। मैं जहाँ तक मेरी बात है, मैं पार्टी का सच्चा सिपाही हूँ पहले, पारिवारिक सदस्य बाद में।
जी।
मैं पार्टी के लिए तब तक खड़ा रहूँगा जब तक इस प्रदेश में आखिरी झंडा इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी का होगा।
धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ कुनाल कर्ण सिंह। लगातार हमारे साथ बने रहिए और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दीजिए, क्योंकि चुनावी प्रचार बंद हो चुका है, लेकिन इस बीच जो है हम आपको जिन लोगों ने इस ऐलनाबाद की पृष्ठभूमि को समझा, यहाँ पे प्रचार किया और क्या परिस्थितियाँ रही, उनसे भी हम आपको आने वाले दो दिनों तक लगातार रूबरू करवाते रहेंगे। इस वीडियो को एक बार फिर से अपील करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दीजिए ताकि तमाम लोगों तक ये जानकारी पहुँचे। बहुत बहुत शुक्रिया।